हेलो दोस्तों दोस्तों Jammu and Kashmir service selection board की तरफ से दो इंपॉर्टेंट अपडेट्स आई हैं। इनमें से एक अपडेट एग्जामिनेशन को पोस्टपोन करने से रिलेटेड है। दोस्तों पहली जो अपडेट आई है ये सबमिशन ऑफ प्रेफरेंस से रिलेटेड है पंचायत सेक्रेटरी के बच्चों के लिए। इसमें लिखा गया है कि जिन बच्चों ने पंचायत सेक्रेटरी के लिए प्रेफरेंस सबमिट की थी जब उन्होंने एप्लीकेशन फॉर्म भरा था, तो उन बच्चों को ये कहा जाता है कि उनको ऑफलाइन प्रेफरेंस सबमिट करने की कोई ज़रूरत नहीं है डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के वक्त। दोस्तों अब हम बढ़ते हैं दूसरी इंपॉर्टेंट अपडेट की तरफ। तो दोस्तों दूसरी जो अपडेट आई है ये एग्जामिनेशन को पोस्टपोन करने से रिलेटेड आई है। इसमें लिखा गया है कि जो एग्जामिनेशन था veterinary pharmacist animal sheep husbandry department के लिए और जो एग्जामिनेशन लिया जाने वाला था 21 जनवरी 2024, उसको फ़िलहाल के लिए पोस्टपोन किया जाता है और उसके बाद यही एग्जामिनेशन जो है ये 11 फरवरी 2024 को अब लिया जा रहा है। तो ये थी दो इम्पोर्टेंट अपडेट्स। एक अपडेट थी प्रेफरेंस से रिलेटेड और दूसरी अपडेट थी Veterinary Pharmacist के बच्चों के लिए जिनका एग्जामिनेशन 21 जनवरी 2024 को होने वाला था, लेकिन फ़िलहाल के लिए ये Exam Postponed किया गया है और जो नई डेट है इसी एग्जामिनेशन की वो 11 फरवरी 2024 अब रखी गई है। तो 11 फरवरी को यानी कुल मिला के तकरीबन 20 दिन जो है वो इनको और डिले हुआ है इस एग्जामिनेशन के लिए। तो ये बच्चे अब और ज़्यादा अच्छी तरह से प्रिपरेशन कर सकते हैं अपने एग्जामिनेशन के लिए, लेकिन यहाँ पर अगर इनको और दिन मिल रहे हैं एग्जामिनेशन के लिए तो इसका मतलब ये नहीं कि अब ये पढ़ा पढ़ाई जो है छोड़ दें। जो अक्सर होता है कि जब बच्चे को कुछ दिन और मिलते हैं तो वो अपनी जो पढ़ाई है उसमें कहीं ना कहीं वो लेजीनेस शो करता है। तो इन बच्चों को लेजीनेस शो नहीं करनी है, बल्कि और ज़्यादा अच्छे से पढ़ना होगा। ये इनके लिए एक सुनहरी मौका हो सकता है, खासकर उन बच्चों के लिए जिनका सिलेबस कुछ पेंडिंग था, तो वो और ज़्यादा अच्छी तरी, तरीके से पढ़ सकते हैं और इसके अलावा वो रिवीजन भी कर सकते हैं। तो दोस्तों ये थी दो important update Jammu and Kashmir service selection board की तरफ से। उम्मीद करता हूँ कि वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करने के साथ साथ शेयर जरूर करें। तो हम मिलेंगे आपसे एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर।